जान वे हावा जा रही है सच्छा येस सर जान जान तो हम लोग पिछले क्लास में जान सरकल स्टार्ट किये थे और कुछ देर के बाद नया चैप्टर स्टार्ट हो जाएगा ठीक है तो वहां सापके जाज़ा समझ रहाएगा और ये सरकल खतम हो रहा है बस पांस साथ मिनिट तो इसके बाद तुमको नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे उसको स्टार्ट करना है हम लोगों ने पिछले क्लास में सच्छम जान और एक नया बच्चा और भी आ या यह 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 देखिए हम लोग ने स्टार्ट किया था सरकल जिसमें की बताया था एक्क्वेशन ओफ सरकल एक्क्वेशन ओफ सरकल एक्वेशन ओफ सरकल पस्ट्रू दो पॉइंट्स ए एंड बी एंड सेंटर लाइज ओन ए एक्स प्लेस बीवाइप प्लेस सीज गल्टू जीरो यहां तक आपका कुर्शन हो गया था ठीक है इसके बाद आप लोग कुर्शन कर लिए होगे सच्छम जान वी और वह यहां बात मुंसरों भी नहीं आई है था चैब पर स्क्यास्ट कोई होता है जिसको प्वाइंट मैलों भी है x1 y1 और ये है center कुछ भी ले लो इस circle का equation हम लोग मानते हैं x2 plus y2 plus 2gx plus 2fy plus c is equal to 0 तो इसे में condition ये होती है जो if if p on circle तो इसका में तो ये हो गया जो कि ये जो point है x1 y1 ये इसको क्या करेगा satisfy करेगा और यहां से इसकी जी value आएगी वो 0 के equal आएगी तो ये हो जाएगा point x1 y1 square x1 square plus y1 square plus 2gx1 plus 2fy1 plus c is equal to 0 तो ये कब होगा जब on the होगा अगर ये less than 0 होगा तो inside होगा इंसाइड होगा और अगर greater than 0 होगा तो ये outside होगा है किलर होगे बात ये इस बता जते हैं जो कि अगर equation of circle जो है x square plus y square plus 2gx plus 2fy plus c is equal to 0 है और अगर ये पी-point x1 y1 like करता है circle पे तो वो equal to 0 होता है और अगर less than 0 आता है inside 0 होता है और अगर greater than 0 होता है है तो वो outside 0 होता है सच्छा हम हमें बता सकते हो जो वह कौन से साइस का circle का है कि सब्सक्राइब वन कि 5.1 कि 11.1 11.1 11.1 का सबसे लास्ट कुस्टन करो उसके बाद ये चैप्टर आपका खताम हो गया जल इसे करो तो क्णा हो है आता है 2 जाओन आप इनिसियाटिफ गुपनिकाल दीजेगा जाओन आप इनिसियाटिफ गुपनिकाल दीजेटिफ गुपनिकाल दीजेगा वाइनस टू फाइनन फाइब कोशली पॉपनिकाल लाई इंसाइड ओटसाइड ऊंडव तरकल हम लोग क्या करेंगे मैंने स्टू फैब रख देंगे और टू फाइब रख देंगे ठीक है उसके बाद यह देखेंगे दिख्या यह 25 के एक वला रहा है या 25 से छोटा रहा है या 25 से बरा रहा है इस पॉइंट टूफाइब 3.5 करोगे तो कितना होगा एट पॉइंट पॉइंट कहां पर जाएगा इंसाइट में तो फॉइंट होगा इंसाइट में किलरों के बात जानवी आपका कुस्टन में 15 हो गया मैसेज बॉक्स जाके यह सब्सक्राइब लिख दीजिए चलिए नेक्स टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं पैरा बोला कॉनिक सेक्शन का नेक्स पर्ट टॉपिक डालिए पैरा बोला ठीक है यह देखिए पैरा बोला में क्या होता है जो कि यहां से इसकी ठीक्स डिस्टेंस जिसका हम लोग इसका हम लोग जीरो बोल सकते हैं और यहां से इसकी परप्रेंडिक्टिकुलर डिस्टेंस यह हो जाएगा पियेश और यह हो जाएगा इस पर ऐड़ा करने चाहिट भी स्टाटी किया है ठीक है तो मैंने ही मैं यह बोलना हूँ जो कि यहां पर कोईक पॉइंट लेते हैं हम लोग पी जहां से इसकी डिस्टेंट और इस पॉइंट से जो इस लाइन की जो परपनिक्रा होती है PS equal to PM आप लोगों को डिफनेशन नहीं पूछेगा लेकिन आगे की जानकारी के लिए जरूरी है जानना ठीक अभी जस्कूल के लिए जो है इकना नहीं पूछा जाएगा अब एक डिफनेशन लिख लिए सब लोग हम धेरे करके बोल रहे हैं उसके बाद ही आप लिख पाहेंगे लिखो पराबोला इजे लोकस अथ पॉाइंच टिक एम धीरे बोलना है हम पराबोला इजे लोकस अथ पॉाइंट in which locust of a point locust की sparing कैंड locust locust मतलब होता है path Hindi में इसका यह मतलब होता है जो कि यह जो p point है यह इसका locust क्या होगा इसका equation क्या होगा यह कहां से pass करेगा ठीक है देखे it is a locust of a point in which its distance from a point its distance from a point point को bracket में लिखिए focus point को bracket में लिखिए focus एक गम नया नया वर्ड है इसाब point को bracket में लिखिए focus its distance from a point is equal to is equal to its distance from its distance from as a distance के साथ पर्पेंडिकुर लिख लिजेगा its perpendicular distance its perpendicular distance from a straight line a straight line which is known as directrix which is known as directrix which is known as directrix सब्सक्राइब सब्सक्राइब इस लाइन पर बना है वो उसी लाइन को इस लाइन को डिरेक्टरेस बोलेंगे ना है इसी लाइन के साथ बना हुए है आएॹ्यझे करिक्टर लाइन 09 इससर्पा आहे हैं 17 एम अपा स्क्राइब बना पर इसको मैं uda रहा हूं इस इसे कल डो फीर गरें अब लिखे यहां से जो मैं दुसरा बत लिखा रहा हूं, नॉट, यह आपको NCRT में नहीं गिया हुआ है, यह हमें एक्सटाज बचाना पढ़ रहा है, नॉट, नॉट में लिखिए, एक्ट्वली, यहाँ पर में लिख रहा है, एक्ट्वली, पीएस, डाइक्टी परपोर्शनल टू पीएम, य यहाँ से अपनों के लिए नया वर्ड आ गया, E equal, PS is equal to E into PM, where E is known as eccentricity, eccentricity, अब पुछोगे, जो कि eccentricity क्या होता है, eccentricity जो होता है, यह किसी भी कोनिक के सेप को, या क्या करता है, करता है यह जैसे जैसे चेंज होगा वैसे वैसे पॉनिक का से चेंज होते जाएगा ठीक अभी मैंने आपको लिखाया है पैराबोला के केस में पीएस इसकल टू पी एम जानवी यह बताओ इस केस में यह क्या रहा होगा वण यहां पर मुल लिखेंगे पॉर पैराबोला पॉर पैराबोला इएक्वल टू वन तभी हम लोगों ने पी एसी इसकल टू पी एम लिखा था फिर लिखेंगे पॉर इलिप्स जो कि आपको पढ़ना है इलिप्स E की वेल्यू लेस्टन वन होती है फिर पढ़ना है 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 पर बोला जिसमें E की वेल्यू गेटर दैन वन होती है जान रखना और यहीं से आपका कॉनिक सेक्षिन में जो है वो पैराबोला, इलिप्स, हाइपरबोला, तीनों कर तीनों पार्ट डिफाइन होता है आप एक बार फिर से बता सकते हैं, ऐ जो होती है, वो किसी भी कॉनिक के सेप को डिफाइन करती हैy सिर्फ होगी उसकी जो सेफ होगी उस कोनिक ऋवती जाएगी जैसे जैसे इक वन होगा तो पैरा बोला को डिफाइल करेगा जिसमें कि PSP समझ रहे मेरे बार ये सर्फ है अब की वैल्ली लेस्ट गड़ा वन है ओविस है है पीएस छोटा होगा पीएम से यह सर थे हैपरवला के केस में यह बढ़ा है वन से तो पीएस बढ़ा होगा पीएम से तो इस तरीके से यह पैरा बोला एलेप्स और है पर बोला तीनों को डिफाइंड करता है समझे बात अब हम आते हैं पैरा बोला के में तेंग अब तुम देखो अब देखो जेनल एक्वेशन आप पैरा बोला यहां से स्टार्ट करो जेनल एक्वेशन आप पैरा बोला ठीक जेनल एक्वेशन जो पैरा बोला होता है वो होता है यहां पर यहां पर एक्वेशन आप बोला जो ग्रा बनता है वो यह बनता है जिसमें कि यह एक्वेशन कर लाता है ज्यान से वो focus की नाम से जाना जाता है जैसे आप लोग 10th में science में mirror परते थे यहाँ पर focus होता था इसी तरीके से a,0 focus की नाम से जाना जाता है यह जो p होता है यह होता है vertex और vertex का जो coordinate है वो होता है 0,0 गाल सुनना ठेक उसके बाद देखो जितना डिस्टेंस पी एस है उतना ही डिस्टेंस हम लोग पी एम के लिए लेते हैं पी एम यहां पर ये एम है तो देखो तो अगर ये एक कॉमा जीरो है तो इसका कॉर्णर कितना होगा minus a comma 0 ठीक और यहां से इसकी एक्विशन होगी वो होगी x is equal to minus a so that x plus a equal to 0 this is known as directrix ये हो गया directrix ठीक है पहले तर नोट कर लो फिर आगी बचाते है कि जॉन मेरी आवाज आ रही है कि सब्सक्राइब रहा है कि यह सर पहरा बला स्टार्ट करो कि दो मिनट आप लोग रुकिएगा अभी एक बच्चा जुएन किया है मुवसिरा कि यह सामने में लिखा हुए है इससे पलेची बता है उसमें के बात नहीं है इसको नोट करिजिए जल्दी से जैनल एक्वेशन अपैरा बॉला एक्सक्यूज में सब्सक्राइब जो कि जितना पी से एस की डिस्टेंस होती है उतना ही पीछे हम लोग पी से एम की डिस्टेंस लेते हैं तो पी का कोडिट क्या है डिए पी का एक जीरो जीरो कमदी रहेना पी एह हाँ पी का जीरो कमदीर यह और जिन हुआनना ये एस से क्लिश्ट डेटी हो प्लस लेते हो कि मैनस लेते हो माइनस तो हमने माइनस लिया यह सो वो माइनस एक कॉमा जीरो वाला तो समझा गया क्योंकि पी एस और पी एम का डिस्टन सेम होना चाहिए कैसे हुआ ठीक यह माइनस एक कोडिनेट है जानवी यह एक्स इस कल्टू है क्यों इक्वल टू है एक्स इकोल स्टू एक्सट इसट्ड़ टू मैंनस एट लिखेंगे यह सो एक्सट टू मैंनस एक्वेशन होगा क्योंकि परलिल्ट वाई एक्सिस है यह मैनस एक उज़र ले जाओ एक्स प्लस एक्वल टू जीरो हो गया ये सर ये ऐसे वर्टिकल था तो हमने एक्स लिया अगर ये होरिसॉंटल था तो हम वाई लेते हैं वाई लेते वो भी पढ़ेंगे अभी हम लोग यहां पर कोई अगर पी लेंगे यहां पर कोई पॉइंट अगर पी लेंगे यहां से पी एस की डिस्टेंस और यहां से पी एम की डिस्टेंस दोनों आपस में एक्वल होना चाहिए अब जास कुर्चर पहले बताया था अचाहिए यहां पर हमने एम ले लिया है तो यहां पर तुम लो ऐसा करो क्याप्टल एन ले लो क्याप्टल एन ठीक तो हमें यह बताओ जो कि हमें पी एस इस कल टू पी एन आया था यही तो लोकस्ता तो यह जब इसको आप करोगे तो यहां से एक्वेशन है वह क्या ना चाहिए वाई स्क्वार इस कल टू पूर एक्स आना चाहिए सेक्शन सर आ तो जाएगा बर कैसे आएगा यह बता थेक हाँ आ तो जाएगा लेकिन कैसे आएगा मैं सुझा था आप लोगों से करवा हूं लेकिन आ चलो ठीक कोई दिकत नहीं चलो मैं समझा रहा हूं यह देखो हमें यह बताओ जो की पीएश जो लिखोगे पीएश जो लिखोगे वो क्या लिखोगे बताओ तो अंडरूट एक्स माइनस एका होली स्क्वेर प्लस वाई स्क्वेर लिखोगे यह सर यह बाकी लोगों को समझ में आ आ गया है पीएश सर दिस्टेंस फर्मिला ठेक उसके बाद बीएश पीएश पीएश प्लस ए है तो एक्स प्लस एपॉन अंडरूट वण यह दिस्टेंस प्लस एपॉन निकाल दिये तो यह किसके एक्वल हो गया एक्स प्लस एके मुभासिदा आप समझी इस बाट को इस सर्थ जो है अब इससे पहले जिए अपके कॉपी में देखो तो पीएश इसकल टू पीम लिखा जिया था पीम यह सर्थ फिर मैंने इस्टेंस प्रॉम एपॉइंट जिसको कम लोग फोकस बोलते हैं और वो डिस्टेंस इक्वल होता है परपेंडिकुलर डिस्टेंस प देखवाय था है यह सर्थ यह बाइचांस की बात है हमने एम ले लिया पहले तो कोई बात नहीं इतना समझते ही होगी आप लो तो पीएश इस कल टू पी एन हो जाएगा इस केस में यह एस ठीक पीएश क्या है जॉन कि दो पॉइंट है हेलो जॉन यह सर्थ हाँ पीएश जो है और डिस्टेंस पहुने लगाएंगे यह सर्थ और पीएश पीम नहीं पीएट पीएट सॉरी यह जान रखना यह एक्च्वल में पीएट है यह पीएट है यह आपका pn है ठीक इसमें पर फंटर कडिस्टेंस लगाएंगे फ्रॉम एप यह पॉnor इविट थी कसे अब यह दोनों आपस 마음에 क wrong क्या होना चाहिए एक channelना चाहिए थेक है जह एक कुल कर जा의ंगे प्रशठी करनेा इकुल कि तु ب to सर आपने पी एन क्या लिखा था एक्स प्लस ए अब देखो पी एस की जगह पर लिखे थे एक्स माइनस एका होल स्क्वार प्लस वाई स्क्वार का अंडर रूट इस इक्वल टू एक्स प्लस ए ठीक यहां तक समुझ आगे सबको ठीक अब देखिए हम दोनों तब स्क्वार कर रहे हैं तो क्या लिखेंगे x minus a का whole square plus y square is equal to x plus a whole square उसके बाद आप लोग please हमसे कल्कुरिशा मत करवाईए और ये बताईए क्या ये y square is equal to 4x आ रहा है खुद किजिए और हमें बताईए ये सर आ गया आ गया जानुवी आप भी करो सच्छम समझ गया है ये सर समझ में आगया सर एक डाउट था जैसे जैसे आपने का डिरेक्टरिक्स equation x plus a equal to 0 तो सर वो जो वहाँ पर point था उसके कहीं से भी अगर point ले ले तो उसकी equation बही बन जाएगी बद ध्यान ये रखना है जो कि P जो होगा होगा अभी आएंगे उस पर अभी आएंगे हो गया हो गया वाइस कर इस तर लो फोर एक्षा आगे महाश्रा ये सर आगया वेरी गोड जॉन गोड चलिए अब हम लोग क्या करते हैं जो कि हम लोगों ने डिफाइंड किया जो पैरा बोला क्या होता है फिर सी रिवाइज कर वा जेते हैं इट इस प्वाइंट इन वीच इस दिस्टेंस प्रॉमे फिक्स प्वाइंट को बोलते हैं फोकस इस इकवल टू इस दिस्टेंस फ्रॉमे इस टेट लाइन वीच इन नोन एज डिरेक्ट्रिक्स ठीक उसके बाद हम लोगों ने देखा जिवाइज इसकार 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 फोरेट्स जो होती है वह जेनरल प्रमला होता है जो कि आपको पढ़ना है अब हम लोग लिखेते हैं रिजल्ट पैरा बोला में आपको लोगों को क्या क्या रिजल्ट पढ़ना है उसके बाद हम लोग कोस्टन करेंगे उसके आद यह चेप्टर खतम हो जाएगा रिजल्ट रिजल्ट में देखिए ज्यान से जो भी बता रहे हैं उसको एकडम ज्यान सुनिएगा तभी कोसे कर पाएंगे यह देखिए यह जो एक्वेशन है y2 is equal to 4ax का ज्यान सुनिएगा यहां पर y के power 2 है और x की power 1 है समयरे में बाद जिसका power 1 होता है वो axis के नाम से जाना जाता है axix axis के नाम से जाना जाता है पहली बात जोसे बात यह जो कि यहां पर अगर आप देखें जिस line के along यह उपर है और यह नीचे है जिसको बोलते हम लोग symmetric that is known as axis इसको क्या बोलोगे यह हो जाएगा axis ठीक है axis में क्या बोलोगे y equal to 0 y square is equal to 4x के लिए axis क्या हो जाएगा y equal to 0 और और x axis दोनों का मतलब सेम होता है तो सबसे पहला result आया axis ठीक है इसको आप कर लो first result okay second result second result है इसको ले लो s a comma 0 ज्यान से सुनना a comma 0 that is known as focus एस जो होता है यह focus होता है और इसका coordinate है वह a comma 0 पर होता है और focus कहां पर होता है away एक्सिस पर होता है और X is ठीक है encourage focus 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 मेरा एक से या एक्सिस पर दोगाए इसकेस तुम बोले सकती हो X अब यहां पर देखो यह ले लिए इसका नाम डाल दो जो यह है यह है पी का मतलब यह होता है जहां से यह टर्ण करता है इस केस में दिखाए दे रहा है जो कि यह और जिन है यह और जिन है जिसको बोलते हैं वर्टेक्स जहां से यह चेंज करता है अपना सेप को ड्याटी नोन अज वर्टेक्स अब देखो यहां से जितना डिस्टेंस यह पी का एस का होता है उतना ही डिस्टेंस पीछे से हम लोग लेते हैं जो गई बताये था इसका नाम डाल दो जैसा शुधा हो आप लोग को और इसका वर्टेंस होता है वह होता है माइनस एक कॉमा जीरो और इसकी एक्विशन होती है अब मैंने लिखा भी था एकस प्लस एकवल टो जीरो विचिस ओनोन आज डारेक्ट्रिक्स और यह क्या होता है पैरलेल टू वाई एक्सिस होता है ठीक है अब यहाँ पर एक यह और ध्यान दखना इसका कोशन इनिस्याटिव नहीं है लेकिन हम आपको एसाइनमेंट में देंगे वो यह पी इज मिड़ पॉइंट ऑफ मिड़ पॉइंट ऑफ किसका किसका एसे एम एम एन एसका ओके ठीक और देखो सबसे लास्ट सबसे लास्ट क्या है यह देखिए इसके बाद हम आपको इसका नाम डाल दो एल एल डैस लडास एल डैस के बार मापको लिखवा जाते हैं जो की लिखिए इंट एस इस नोन एज लेटास रेक्टम लेटास रेक्टम रेक्टम रे-स सी टियू एम एक्सक्पीज मिस हां जो अपने पिछले में रिख्वाया था वह लेकिन रडाश का सिट्विशन अलग है मैं वह अब prediction रहा है जो टी है वो लेंद अब Perpendicular to Axis होती है And Passing through Passing through Focus यह सब Objective Question में बन जाएंगे आपनों को 1,0 Passing through, Focus तो अब जानवी समझ गई? थी यह सवब जो आपने पोइंती हाता वह हम्गर दित jestem कहीं भी कहीं भी पैरा बोला के कहीं भी पॉइंत्व सकते हैं लेकिन सब्सक्रान हाँ सब्सक्राइब हाँ जो ओरीजिन होता है सब उसे यहां पर वर्टेक्स बोला है हाँ कि यहां पर इसकी जोरत उतनी है नहीं लेकिन बता जते हैं एक की जोरत नहीं है चलिए अब इसमें लिखना ठीक नहीं रहेगा यहां तक नोट कर लो पहले कि कुश्चन के लिए घबराना मत फ़ले कुश्चन आज हो या ना हो लेकिन कंसिप्ट समझना जाएगा तो कुश्चन आप तो कुछ कर लोगे कर से मेरा समझाना जाजा कांव अच्छा था है नोट कर लिए सब लोग नोट हो जाए तो बोल देना होता है और ए लेंथ आप लेटर सेक्टम जो होता है वह और होता है लिख लो में तब लेटर सेक्टम और ए ठीक है अब इसको मिटाने जा रहे हैं हम चलिए तर यह लेटर से रेक्टम फोकस से पास होगा और एक्सिस के परपेंडिकुलर होगा तो इसको क्या बोलेंगे वह अभी आपनों को पढ़ना नहीं है इसमें इसको फोकल कॉर्ड उसको फोकल कॉर्ड बोलते हैं चलो जब परहेंगे तब अभी पिलाल हम लोगों को को करना है चलिए आप देखिए अब हम लोग आते हैं एकड़ाम छोटा सा क्वेस्टन उसके बाद दूसा पैटर्न मान लो जो कि y square is equal to 16x हमने क्वेस्टन लिया ओके तो कंपेर y square is equal to 4ax से तो a कितना होगा जी यहां से 4 सबको समझाया थेक जब सबको समझाया तो अब एक एक करके देखो हमें निकालना है वर्टेक्स कैसे हो गया और कंपेर करो और एक्वल टू कितना निखेंगे जानवी समझाया गया वर्टेक्स में 0.0 अब एक एक करके बताते चलते हैं जहां पर आपको डूट हो तो पूच्छ लेना वर्टेक्स लेटर सेक्टाम लेटर सेक्टाम उक्वले सकना लेंधार लेटर सेक्टाम इकुल टो ये सेक्टों ईसके बाद डायरेंट्रिक्ट्रिस क्या था x plus a equal to 0 तो यहाँ पर जाएगा x plus 4 equal to 0 तो यह चार पार्ट आपको निकालने हैं NCRT में I think इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं है सभी के पास NCRT है NCRT मैं लेकि इसलिए बोलता हूँ ताकि आप लोग answer match करोगे तो तुस्त असे confident बरता है अभी online में यह से परिशानी है तो आप लोग है आपका 11.2 प्लीज ओपें चैप्टर 11.2 और इसमें सबसे पहले question number one और five दोनों के answer निकालने से पीछे देखिए उसके बाद अगर उसके दिक्कत है तो पताईए पर कौन सा करना है one and five इसको compare हमें by square is equal to four x से करना होगा हाँ जी question का पॉर्मेट वही है न exercise 11.2 का question number one and five डोनों कीजिए पीछे से answer मिलाईए और उसमें अगर कोई दिक्कत है तो बताईए अच्छा एक्सिस में निकालना था जी वो तो निकाल लोगे इसमें एक्स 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 इस पीछे देख रहना हमको नहीं धियान है क्या answer है या एक्स एक्सिस होगा या तो y equal to zero होगा दोनों से कोई एक होगा हो अच्छा बताना तो क्या लेकिए पीच्छा में एक स्कूर्ण तर्फ एक इसमें पर इसमें फर्स्ट में दो दे रखा है एक्सा कर्ण पर खुड एक्स कि इस एक्स एक्स एWar एक्सीलिगना तो y Comealay झाल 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 जानवी और जान जल्दी कीजिए इसका मतलब आप लोग को समंद में आ गया तो हो सकता है यो कि एगला विला भी समंद में आ जाएगा यह देखिए आप हम लोग ले रहे हैं इसक्वाइब है यह स्क्वाइब कर एक्सक्राइब यह देखिए अभी हम लोगों ने यह बनाया था और आप जानते भी विए कि अगर पॉजिटिव मुद्फ होता है 그래도 तो जिसका ग्राफ बिना हुआ रहता है तो मैनेश के साइन के साथ जर्ष को जाता है इसका इस इस नेगम बनेगा वह ऐसे अ इसलने से जो कि अगर ऐसे बन गया होगा कुछ नहीं जैसे अगर हम लोग करेंगे तो वह वहीं रहेगा इसम precinct नहीं बोला है लिए सके बाट्रेश की बात देंब देखें तो वहाँ आगर फोकस की बात देखें तो जान भी बताएगी क्या लिखेंगे टाइघ कोमदी बताओ जान्वी एक जीरो पॉजिटिव के लिखेंगे और नीगेटिव के लिखेंगे बार अब बांट के बाद डियाक्टिक्स डियक्टिक्स का थाय। यहां से पर पर पेंडिकुलर था यह इस साइड आ जाएगा इस केस में यह बताएगा जॉन यह बताओ इस केस में एक्सीज कल टू ए लिखेंगे एक्सीज कल टू माइनस लिखेंगे से इस साइड आ गयाना यहां पर आ गया इस साइड मुगतिव एक्स चैनल टूजीज एक्सीज टू एक्सपार टू टू गया लिखो तुम लोग एक्स माइनस एक्वल टू जीरो ओके इसके बाद है लेंट आप लेटर सेक्टम तो वो फोर एही रहेगा पूछो क्यों क्योंकि यह लेंथ है तो आप माइनस से लिखो प्लस से लिखो उससे कोई फक्क ने पड़ता है लेंट आप लेटर सेक्टम विल वी आलवेज पूर से समझा गए बात अगर यह वासंग आ गई तो आप लो इसमें से पूस्टन नमर थर्ड करो और पीछे से बिलाओ नमरा धाय से लिखएली बार यह बिलाध जिस्ताफ जहा भर यूख विल से लिखेँएब का र brief I अंगर लेली र अब देखो जो की जॉन कर लिए होगे जॉन मेरी आवाज आ रही है आपके पास हो गया ठीक अब देखिए अब जो है यहाँ पर दो फॉर्मेट संग आ गया तीसा फॉर्मेट ज्रीजude एकना तो पता चल गिया होगा जो कि अगर वाइस्कौर इसकौर इजकल का ग्राव बनेगा वह Аज़िए कुछ बनेगा इसब अब जिहान से देखो इसमें ये बताने की जोरत नहीं है जो पोकस यहां पर होगा तो फोकस यहां पर होगा तो इसका जो कॉडिनेट होगा वो 0, a होगा ठेक डाइक्टिक्स जो होगा वो यह होगा तो एक इसका क्या लिखोगे तुम लोग जीरो कॉमा माइनस ए जीरो समय को मतलब नहीं होता है y equal to minus a ठीक ये वर्टेक्स होगा 0,0 ठीक और ये होगा आपका length of lattice rectum ठीक अब एक एक करके लिखते हैं सबसे पहले एक सिर्फ पहले क्या लिखेंगे एक्सिस ठीक मुवासिरा ये बताएं एक्सिस क्या लिखेंगे इस केस में इस सर य एक्सिस वाई एक्सिस वेरी गूट वाई एक्सिस सब्लों लिख लिख चलो vertex 0,0 ठीक उसके बाद focus जीरो कॉमा ए उसके बाद डायेक्ट्रिक्स वाई प्लस एक्सिस जीरो डायेक्ट्रिक्स वाई प्लस एक्वल टु जीरो लेंथ अफ लेटर सेक्ट्रम मैंने बोला वो उसमें कोई चेंजिंग नहीं होती है तो वो और एक एक्वल होगा ठीक है vertex अटाये लेंथ अफ लेटर सेक्ट्रम करीकरी सेम होता है इसको नोट कीजिए और इसको नोट करने के बाद लोगम नौर टू कर लिजिए गॉसयं निमार टू कशेंन मार टू करने के बाद बीना कंथ से बता हुए आप लोगम कौसर नमब क्रूर हुए कर लिजिए और हो गया है बाकी को सब्सक्राइब गर्म कर लिजिएगा होमवर्क में फिर हम लोग नेक्स को सब्सक्राइब बढ़ेंगे जल्दी से को सब्सक्राइब टू एन पॉर कर दे कि अईसकर एंतर बग्सक्राइब एंख को सब्सक्राइब टूरिया थे लिए जिए कर दो आए लग्सक्राइब एंध, लोग रस्टेज कि अधिक सबसे हो गया होगा अब इतना टाइम को से हैं नहीं अब जो है अभी तक आप लों की पास क्या था जो कि एक्वेशन गिवेंग था और आप लोग यह चार पार्ट निकाल ले थे कोई दिकत नहीं अब इसका उल्टा इसका उल्टा करने का मतवरी है इसमें से कोई भी दो पाट आपको देज़ेगा और एक्वेशन आप पैराबोला निकालना के लिए बोलेगा इसमें की है सेवन से लेके ट्वेल तक फाइंड एक्वेशन अब आप से पूछेंगे और फिर आप इसे साल्व करवाएंगे वस्टन नमस्ट सेवन ठीक फोकस इज शिक्स कॉमा जीरो एंड डायेक्ट्रिक्स इज एक्स डिजिकल टू माइनस शिक्स चलिए हमें यह बताईए क्या नाम है जॉन जॉन फोकस का कॉडिनेट क्या है तो इसका जो वो बनेगा क्या नाम एक्वेशन बनेगा वो वाई स्क्वार इसक्वार इसकल टू और एक्स बनेगा यहां से सब कुछ आपके पास गिवन है फोकस के साथ अगर कंपेर करोगे तो यह इक्वार कितना लिखोगे शिक्स यह जो डियेक्ट हो गया तो वाई स्क्वार इसकल टू पोर इन्टू इस इसकल टू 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 गया इस श्यूजर अग्या झाल झाल आगे एंसर पीछे से ये सर आगे यानवी सर मुझे नहीं आया ये वाला आप बता दीजिए कैसा सेवं तो लागे था है है हमें चलो ठीक है तो माइक काउं कि रहो हम पूछें तुम से फोकस कितना है जीरो कामा माइनस्थी जीरो कामा माइनस्थी तो हमें ये बताओ तो जो कि फोकस अगर लोगा हो वाइंस त्री है तिक इस एक्षिस पर है एक्सी सब यह आगा अगर इसमें और हम धी टियर में जाएं तो तुमसे पूछें जिए निगेटिव एक्सिस है कि पॉस्टी वाइए एक्सिस नेगीटव एक्सिस बता रही हूं अब बताओ जो कि यह जो इसका ग्राफ जो होगा व करके डान वोगा रहा होगा तो तो अपर था जानवी तब इसका एक उसने क्या लिखा था बता हो तो कहां पर सब्फोकस नहीं जब यह ग्राफ दो उपर था तो इसका है क्या लिखा था x2 is equal to 4ay. 4ay, ok, तो नीचे वाले क्या होगा? x2 is equal to minus 4ay. बस, अब क्या लिखागी? x2 is equal to minus 4, एक जगा पर रखोगी, 3 into y equal to minus 12 y. यह इन एंसर येस टेक मैनस नहीं रखा है मैनस नहीं आया है मैनस आया होगा सच्छम क्या एंसर सब्सक्राइए है यह होगा माजान भी क्या वोल लेती मुझे पुछ नहीं सब्सक्राइए अब क्वेशन नमर्ट 10 करो 9 और 10 एक ही टाप का क्वेशन है क्वेशन नमर्ट 10 कर लो क्वेशन नमर्ट 10 के बाद 11 भी क्ये सब्सक्राइए हस्वेशन नमर्ट 10 करोMO क्वेशन नमर्ट 100 के बाद 10 कके खिए झाल कि अब एक इंपोर्टेंट कॉस्टन हम आप लोगों से पूछ रहे हैं वो इसे पूछ रहे हैं क्योंकि हो सकता है कुछ आगे कराना परेगा सक्षम पर तुम से स्रू करें यह सर आपके स्कूल में एंसियाटिक अलावा आपड़ी सर्मा करा रहे हैं स्कूल में तो सिर्फ एंसियाटि करा रहे हैं और वैसे बोलते हैं कि एक्ष्ट्रा बुक्स कर लो चलो ठीक है जाम में एंसियाटिस बाहर नहीं देंगे जानवी लोग ऐसा करेंगे अभी सिर्फ एंसियाटि करते हैं जब पढ़ना होगा तो फिर और सब्सक्राइब पढ़ेंगे लेकिन एक्ष्ट्रा कोशन देंगे ताकि आप लोग पता चल जाए तो इसे भी आगे बहुत कुछ होता है चलिए तो यह पैरा बोला आपका खताम हो गय लेकिन क्लास नहीं खतम हुआ है क्लास में मैं आजे बरा रहा हूं इलिप्स क्योंकि को सब्सक्राइब करना है चलिए टॉपिक डालिए अच्छा जो मैं कुशन शोड़ता हूं इमानदारी से बताओ सब लोग कर लेते हो ना कि जानवी कि नहीं वासिरा कर लिया करो क्योंकि ना एक्जाम में वह आपको प्रॉल्म हो जाएगा इस तरीके से मैं सबके लिए मैं बोला हूं अभी वी अगर आप देखो फरवरी में आपनों के पेपर होंगे यह पक्कर बात है तो अभी भी आपनों के पास वान और हाफ मन्त है जाना चाहिए यहां पर सारा को स्लम कराने के लिए बैठेंगे तो ताइम केलिंग होगी फैदान भी फैदानी होगा इसलिए हम लोग करते हैं अब देखो यह नया टॉपिक है इसमें सिर्फ मैं आपको आज कंसे बता देता हूं उसके बाद कुस्टन हम लोग करेंगे इलिप्स के केस में यह देखो अब मैंने बताया था उसके कंडिशन में जो कि पीएस जो होता है वह इंटू पीएम के इकवल होता है ठीक और यहां पर एकी वेल्यू लेस देन वान होती है अच्छा मुवसरा आपने यह नोट किया था यह वहला पार्ट अच्छा आपने क्या लिखाए यह पीएस इजीग्वल्स टू इंटू पीएम आप तो लिख चुकी है मैं इन से पूश्राओं वह सब्सक्राइब नहीं कराता अच्छा नहीं कराता चले ठीक है मैं बता जाता हूं एक में आप लिख लो पीयस इस कल टू ए इंटू पीए सब्सक्राइब करते हैं तो कैसे बनाते हैं वह देखिए यह यहां से देखिए इसके बाद यह एक साइप क्या होता है यह यह बीच में सेंटर होता है यह बीच में सेंटर होता है और इसको हम लोग ऐसे करके हम लोग के पास 10 मिनट का टाइम है इसमें हम लोग पूरा पार्ट कर लेंगे इसका डिफनेशन क्वेस्टन हम लोग नेक्स क्लासी करेंगे यह देखिए यह है है इलिक्स यह है एक्स एक्सिस य एक्सिस यह है हो सकता है आप जब इनिशाटी पढ़ेंगे तो यह डैस बीच अलग अलग होगा लेकिन मतलब सब का सेम है यह बी है और यह पी डैस जा आप यह प्रोंपरेंगे प्रोंपर्सी करो सक्षां रोग सेमों जो कि फोकस के नमका अहीं आप ढBBरीच कर देख है था चुओ पोकस के नम जाना जाता था is directly proportional to its perpendicular distance from a state line which is known as directrix. तो ellipse के case में आपके NCRT में इतना इन्होंने कर दिया है, directrix नहीं पढ़ना है, बाकि सब कुस पढ़ना है. अब इसका equation क्या होता है? वो देखिए. यह होता है, x square by a square plus y square by b square is equal to 1. where a is greater than b. ठीक, यह particular ही इस case में है. अब यहां से result निकालना सिखिए. देखिए, जो size बड़ा होता है, वो उसका axis कर लाता है. जैसे इस case में a a dash बड़ा है, इसको हम लो लिखेंगे a a dash और इसको बोलेंगे major, major में तो जानते हो, बड़ा होता है, इसको बोलते है major axis. ठीक, फिर यहां पर है bb dash. तो अब यहस है major का उल्टा, minor, तो यह minor axis. ठीक, अब देखिए, यह जो है, यह 0, origin. इसको बोलेंगे 0, 0, ठीक, इसको बोलते हैं center, जैसे वहाँ पर बोले थे vertex, यहाँ पर बोलेंगे center, एक दाम बीच ओ बीच में होता है, ठीक. a dash के major axis बोलते हैं, तो हमें यह बताओ, जो कि तुम लोग, अगर a की value निकालनी होगी, तो y की value 0 रखेंगे, तो y की value 0 रखेंगे, x इसका कितना हैगा? a square, it means x is equal to plus minus a, तो coordinate की बात हम लोग करेंगे, तो इसका coordinate क्या लिखेंगे? a, 0 ठीक, फिर इसका coordinate क्या लिखेंगे? minus a, 0. Similarly, इसका coordinate है, वो कितना लिखेंगे? 0, b और इसका coordinate लिखेंगे, वो लिखेंगे 0, minus b. सब बनाते चलिए अपने परे कॉपी में जल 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 दी? सर, यह y, 0 अपने मलब, इस case के, इस case में ही है. ने, ने, हमने y equal to 0 रखा, x की value निकालने के लिए. अच्छा सर, वो आपने late किया. हाँ, यहाँ पर put किया, y equal to 0, x की value निकालने के लिए. फिर, x is equal to 0 जब रखेंगे, तो y square is equal to b square, तो यहाँ से y equal to plus minus b. ठीक, इसके बाद देखिए. सर, आपने लिए क्या लिखेंगे, b dash को कॉर्दिनेट. b dash का कॉर्दिनेट 0, b, और b का कॉर्दिनेट 0, minus b. और a का क्या लिखा है, सर, आपने? a, 0. a, 0. a का पुछी हो, a तो इधर है, minus a का माद 0, left में minus होगा है, और ठीक, आप कर लोगी, कोई दिकर नहीं, अब देखिए, अब देखिए, जो है, वो major axis है, इसको हम लोग बोलेंगे, length of major axis, कितना होगा, जी? तू भी होगा, यह समझना है सबको? यह सार, ठीक, ठीक, आप देखो, major, major का आधा क्या बोलते हो, तुम लोग, semi, तो हम लोग यहां पर लिखेंगे, semi, major, semi मतलब, major मतलब आधा, a, उसी तरीके से, इसकी जोरत परती है, को से करते बद इसी लिए, semi minor, equal to, B, semi minor, equal to, B, होगया? दंजर, जान भी नूट कर लिए? अब देखो, अब पूरा नहीं मिटाएंगे, निक्यों अभी इसमों को काम है, तो अभी हम मिटाने जा रहे हैं, बस इसको, इसको, अब देखो तो तो यहां भी फोकस होगा लेकिन यहां पर दो फोकस होगा एक इसके लिए होगा जिसका नाम हम लोग एस डाल दो और यह इसके लिए होगा जिसका की नाम यहां पर लिखो फोकाई, एस एन, एस डास आर, नोन एज, फोकाई, यह जो फोकस का प्लूरल होता है, फोकाई, एफ-ओ-स-ई-ई- तेक, और यहां पर तुम देखो, यह इस तरीके से पैराव ला में एक्सिस पर था, उसी तरीके से यह मेजर एक्सिस प्रनाई करता है, which lies on, लिखे हो, which lies on, यह जरू लिखे लेना, which lies on major axis, ठीक है, which lies on major axis, ओके, तो अब यह S, S' का कॉर्डिनेट चाहिए, तो यह देखो, S का कॉर्डिनेट है, A, E, 0, और S' का कॉर्डिनेट है, वो भी S है, जर पीछे है, तो माइनस A, E, 0, आप लोग इसको भी नोट कर सकते हो, और अभी जागे बता रहे हैं, उसको भी आप समझ सकते हो, फ़ले, eccentricity की value निकालने हैं, formula, उसके बाद, और next class के जब आप लोग मिलें, परसो, तो यह अच्छी तरीके से समझ में आना चाहिए, याद रहना चाहिए, जो major axis क्या है, minor axis क्या है, eccentricity क्या है, तो question जल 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 जी करेंगे, और उससी दिन hyperbola start करके खतम करेंगे, खुनिक सेक्षिन, अब देखिए, यहाँ पर, जो eccentricity है, eccentricity का formula लिखो, e square equal to 1 minus b square by a square, जान रखना, यह बरावला पार्ट होता है, नीचे में, हमेशा बरावला पार्ट होता है, e equal to a square, 1 minus a square minus 1 minus b square upon a square, यह होता है, eccentricity का formula, जानवी नोट हो गया, yes sir, sir, यह जो वो formula है, यह formula सिर्फ इसी के लिए है, या फिर सब के लिए है, नहीं, यह सिर्फ इसी के लिए है, अभी जब हम लोग figure change कर देंगे, तो eccentricity की value है, वो भी change रहेगी, लेकिन हमेशा एक चीज़ आ जखना, वो हमेशा 1 से चोटी आएगी, चलिए, अब दराद ध्यान सुनो, यहां से, तो e equal to क्या लिखोगे तुम लोग, under root a square minus b square upon a square लिखोगे, यह equal to under root a square minus b square upon a लिखोगे, इस a को इधर ले जाओ, तो a e equal to under root a square minus b square लिखोगे, अब ज़्यान से देखो, जो s और s dash का जो कोडिनेट था, वो a e comma 0 था, तो हम लोग direct जो है, वो under root a square minus b square comma 0, a focus, मतलब s, और minus under root a square minus b square comma 0, s dash, लिख सकते हैं? तो इसमें क्या होता है, जो कि आप लोग को eccentricity निकालने की ज़रूद नहीं होती है, direct अगर focus मांगता है, तो आप लोग under root a square minus b square, और minus under root a square minus b square लिख सकते हैं, ठीक है, जब लोग कुर्शन करेंगे, तो आप इसी formula का यूच किजिएगा, और मैं बता देता हूँ, जो कि आपके ncrt में इसी चीज को इन्होंने c लिखा है, मतलब a equal to c, अपने a square का क्या लिखा है? a square का कुछ नहीं लिखा है, हमने a को उधर ले गए, तो यह a equal आ गया, तो इस दिनॉमिनेटर में a square का क्या बनाया यह? यह a है, यह a है यह, square root से बहार निकल गया, और यह a जाके इधर में जाके multiply हो गया, तो यह a ही हो गया, जान भी समझी? यह थेक, जान? यह सर्ब, note कर रहे हो, यह सर्ब, थेक, तो यह हो गया, plus minus under root a square, बी स्क्राइब टोटल हो गया, ओके, अब इसका जो last point है, वो लिखवा के, फिर इसको हम शुट्टी करते हैं, वो काई हो गया, axis हो गया, center हो गया, eccentricity हो गया, major axis हो गया, minor axis हो गया, directrice आपको पढ़ना नहीं है, एक चीज़ पढ़ना है, that is known as, length of letter spectrum, ठीक है, देखिए, length of letter spectrum, जैसे वहाँ था, वैसे यहाँ भी होगा, क्या था जी, axis के perpendicular, and passing through, focus, तो यह हो जाएगा, L, यह हो जाएगा, L' देखो, जो इधर होगा, उतना ही इधर होगा, यह भी आप बोल सकते हो, L double dash, और यह हो जाएगा, L triple dash, जो भी है, तो L' की length, लिखोगे, length of letter spectrum, लिखोगे, length of letter spectrum का फ़र्मना होता है, 2 B square by A, जान से देखना, length of letter spectrum, 2 B square by A, सबन भागी बात? Yes, sir. अब एक मिनट में, मैं आपको पुरा रिभाइज करा दे रहा हूँ, इसका ellipse का, ellipse के सामने में आपके साथ figure है, X square by A square plus Y square by B square is equal to 1, where A is greater than B, so that A dash is known as major axis, and B B dash is known as the minor axis. Length of major axis is 2 A, and length of minor axis is 2 B, so that length of semi-mejor axis A, length of semi-minor axis B, center is 0,0, eccentricity is equal to 1 upon under root B square minus A square, focus is on the, focus is on the major axis, coordinate क्या लिखोगे, plus minus under root A square minus B square, and length of letter spectrum, 2 B square by A, please इसको आप लोग पर्सों तक जरूर अच्छी तक ज्याद करके रखिएगा, फिर हम लोग मिलते हैं पर्सों तो फिर इसको आगे पॉर्सन करते हैं, तीक है, और जियान फुरा सा रेगलर रहा कीजिये, तो फुरा सा मतलब आपको इसमण में आएगा, और उसके बाद तो अच्छा भी लेगेगा समको, ठीक ना है, और बाकी इसको कर लिजिएगा, पराबोला का अप लो, खराएण खराएण उसके खराएण तो तो को चाहिए, प्राएण था खराएण थाख्ना,